रमेश खुदाई का काम किया करता था जिससे उसके घर का खर्ट चल पाता था पर वो इतना नहीं कमाता था कि वो और उसका परिवार एक अच्छी जिंदगी बिता सके एक तिन जब रमेश रात को थका हारा घर आया तो आते ही कमला उससे बोली आपको पता है न कल मुझे माई के जाना है मुझे जानी से पहले कुछ पैसे दे देना आ मुझे पता है पर आज जो कमाई हुई उससे घर का सामान ही आ गया बलकि थोड़े पैसे कम ही पड़ गए थे हे भगवान अब मैं कैसे जाओंगी अपने घर खाली हाथ जाने कोई अच्छा लगता है क्या कभी भी किसी चीज की जरुरत पड़ जाए तो क्या मैं वहाँ किसी के आगे हाथ पहलाऊंगी मैं तुम्हारी परेशानी समझ रहा हूँ पर क्या करूँ मैं भी मजबूर हूँ और तुम्हें तो पता ही है कि कितनी कमाई हो पाती है और क्या ही बच पाता है हाँ हाँ ठीक है, अब मैं क्या ही करूंगी कहीं जाकर, यहीं ठीक हो, कमला रोते हुए अंदर चली जाती है, रमेश को कमला के लिए बड़ा ही दुख होता है, कि वो अपने माई के नेजा पा रहे, रमेश भी उदास होकर सो जाता है, अरे ओ भाई, जरा सुलो तो, जी कौन क्या आपने मुझे आवाज दी, हाँ भाई, तुमको ही बुला रहा हूँ, आओ, जी सेट जी, बोलिए, हम, तुम खुदाई का काम करते हो, जी सेट जी, अच्छा, यहां से थोड़ी दूर पर मेरी जमीन है, वहां मुझे टूब विल लगवाना है, ठीक है, मैं आपका का पूरा दिन वो वहां की जाड़ियों को हटाने का काम करता है, सारी सफाई के बाद रमेश एक जगह देखकर, खुदाई शुरू कर देता है, जैसे ही रमेश खुदाई करना शुरू करता है, उसे बड़ा अजीब सा महसूस होता है, पर ज्यादा ध्यान ना देते हुए, खुदाई का काम फिर से शुरू कर देता है, आज तो मैंने काफी काम कर लिया, रात भी होने वाली है, पर रमेश फिर से फावरा मारता है, तो फिर से कुछ टकराता है, रमेश को लगता है कि ये जमेन में धसे हुए पत्थर होंगे, जैसे वो थोड़ी मिट्टी हटाता ह तो वहाँ उसे कुछ चमकता हुआ दिखता है, रमेश थोड़ी और मिट्टी हटाता है तो उसकी आखे फटी की फटी रह जाती है, वहाँ तो सोना दबा होता है, रमेश जल्दी से और जमीन खोदने लगता है, तो उसे वहाँ धेर सारा सोने का खजाना मिलता है, रमेश उसने तो कभी इतना सोना देखा ही नहीं होता, उसके तो हाथ पैर कांपने लगते हैं, कोई उसे देखे इस से पहले ही वह जल्दी से खजाने को उठा कर जेब में भढ़ने लगता है, पर जैसे ही वह जेब में खजाना डालता है, तभी उसे मिट्टी से धुमा आता एक अजीब सी आवाज सुनाई देती है, रुक जाए मूरक अदमी, परना मेरे हाथों मारा जाएगा, कौन है, कौन है यहाँ, रमेश इधर उधर देखने लगता है, कि अचानक उसके सामने भयंकर शकल का भूत खड़ा दिखता है, यह मेरी कब्र है, मैं यहीं रहता हूं और सालों से भूका हूं, तूने मेरी कब्र खोदी, और उपर से मेरा खजाना चुरा कर ले जा रहा है, तुझे तो मैं जिन्दा नहीं छोड़ूंगा नहीं नहीं भूत जी, मैं तो यहां किसी का काम कर रहा था, मुझे नहीं पता था, यहां आपकी कब्र है, मैं बहुत करीब हूं, और मेरे बीवी बच्चे कब से भूके हैं, इसलिए मैंने सोचा कि क्यो ना मैं ये खजाना ले जाओं, जिससे हमारे घर के हालात सुधर सके इसलिए मैंने सोचा कि क्यो ना मैं ये खजाना ले जाओं, जिससे हमारे घर के हालात सुधर सकें हम, मैं तुझे ये खजाना दे सकता हूं, पर एक शर्त पर क्या शर्त भूत जी, अगर तुम रोज मेरे खाने के लिए कुछ लेकर आओ, तो मैं तुम्हे रोज इस खजाने में से एक चीज दे दूँगा क्या, सच में, अगर ऐसा है, तो जो तुम बोलोगे, मैं तुम्हारे लिए वही लेकर आओंगा ठीक है, तो कल रात को मेरे लिए मिठाई लेकर आना, मेरा मिठाई खाने का मन है रमेश बड़ा खुश होकर घर जाता है, और अपनी पतनी कमला को मिठाई बनाने को बोलता है ये आपको आज क्या हो गया है, घर में खाने को नहीं है और आप मिठाई की बात कर रहे हो ओ, ओ, जो मैंने बोला है बस तुम वो करो, अभी मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकता पर अगर तुम कल बढ़ी आसी मिठाई बना कर मुझे दे दोगी, तो हमारे दिन बदल जाएंगे मिठाई बनाने से कैसे दिन बदल सकते हैं? लगता है गरीबी ने आपको पागल कर दिया है खेर, कोई नहीं, घर में जो दूद रखा है, उससे कल में आपको मिठाई बना कर दे दूँगे अगले दिन कमला मिठाई बना कर रमेश को दे देती है, रात को रमेश मिठाई लेकर चुपके से उस भूत के पास जाता है खूत जी, खूत जी, आ जाओ, देखो, मैं मिठाई ले आया हूँ आखिर तुम मेरे लिए मिठाई ले ही आए, खुश्बू तो बहुत ही अच्छी आ रही है, जल्दी ये मुझे दो, अब मुझसे रहा नहीं जा रहा रमेश वो मिठाई उस भूत को दे देता है, भूत का पागाप उस मिठाई को खा जाता है वाँ, ये मिठाई तो बड़ी ही स्वादेश्ट है, तुमने मुझे खुश कर दिया, ये लो, ये लो सोने के कंगन एक दिन कमला रमेश ते बोलती है, क्या उस भूत के पास इतना सारा खजाना है कि वो रोज हमें देने के बाद भी खत्म नहीं होता सोचो, अगर सारा का सारा खजाना हमें एक बार में मिल जाए, तो कितना अच्छा हो, हमें तो फिर इस गाउं में रहने की जरूरत नहीं आराम से शहर में मज़े की जिंदगी जियेंगे, और नकुल को एक अंग्रेजी स्कूल में डाल देंगे हाँ, ये तो है, और रोस रोस मुझे उस भूत के पास जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, पर वो भूत हमें सारा खजाना एक बार में नहीं देगा अरी कोई तो तरीका होगा, मुझे आज तुम सोचने दो, फिर मैं ही कुछ करती हूँ कमला और रमेश के मन में लालच आ जाता है, अब दोनों सारा खजाना उस भूत से एक बार मिलेने के बारे में सोचते है कमला दूसरे गाओं में एक तांत्रिक के पास जाती है, और उसके पास जाकर जूट मुट का रोने लगती है बाबा मेरी मदद करो बाबा मेरे घर में एक भूत का वास है जो रोज हमसे मिठाई माँगता है अब हम क्या करें बाबा आप ही ऐसा को छुपाए बताओ जिससे हम उस भूत को खत्म कर सके हम मैं तुम्हें एक भबूत पढ़ कर देता हूं कमला उस तांत्रिक से भबूत लेकर घर आ जाती है और मिठाई में मिलाकर रमेश को दे देती है अब इस मिठाई को खाते ही वो भूत भस्म हो जाएगा रमेश मिठाई लेकर भूत के पास जाता है आ गए तुम मिठाई लेकर मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा था आज तुमने आने में बहुत ही देर लगा दी जी बस वो आज मिठाई को जादा सौधिस्ट बनाने में मेरी बीवी ने कुछ जादा ही देर लगा दी चलो कोई बात नहीं तुम मुझे मिठाई तो बस भूत रमेश के हाद से मिठाई लेकर खाने लगता है मिठाई खाने के बाद ही भूत का शरीर आग की तरह जलने लगता है ये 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 तुमने मुझे क्या खिला दिया भूत तडब तडब कर जल कर भसम हो जाता है रमेश जल्दी से सारा खजाना एक पोटली में बांद कर घर पहुँचता है रमेश पोटली को खोलता है तो उसके पैरो तले जमीन ही खिसक जाती है पोटली में मिट्टी और कंकर पत्थर के अलावा कुछ भी नहीं होता